मकर रासी आज नोकरी में अच्छी प्रगती होगी बेवसाय में इच्छित बृद्धी के साथ नए आर्थिक स्रोत भी बनेंगे साउधानी परिवार में कड़वी भासा का प्रियोग न करें अन्यता अमंगल की स्थिती उत्पन न हो सकती है उपाए गाय के दूद का खीर बना कर ब्रामण को खिला है आज सफलता का मीटर 85 प्रस्थ है अर्थात हर कारे में सफलता मिलेगी सेहत का मीटर 80 प्रस्थ और सम्मंद का मीटर 85 प्रस्थ अचारी जी आप से जाना चाहेंगे कि मा लक्ष्मी को प्रस्थ ने करने वाले अचूक उपाए कौन से होते हैं जिसे करने से हमारे दर्शक माला माल हो जाए मा लक्ष्मी की करपा के धन्वान बनना असंभव है इसलिए जोतिस में जितने भी धन योग दरसाए गए हैं और जिन जातकों के जन्वांग में होता है उसका सीधा आर्थ है लक्षमी की किरपा से वह व्यक्ति आसिरवादित है लक्षमी प्राप्ति के भिन भिन उपाये आपने बहुत सुने होंगे लेकिन आज प्रियोग करके आप निश्चित ही महालक्षमी की किरपा प्राप्त करेंगे सबसे पहले प्राता उठकर भगवान सुर्य को जल देने के पस्चात मंदिर में बैठें और मंदिर में बैठकर श्री अंत्र को गंगा जल से परवित्र करते हुए नियमित श्री सुक्तम का पा प्रिया नमह का ग्यारे माला जब करने के बाद माता लक्षमी के मंदिर जाकर संक, कौडी, कमल, मखाने की खीर तथा बतासा अरपीत करें तथा यह प्रार्थना करें कि हे माता मेरी उपर किरपा करें तीसरा उपाए गोधुल बेला में अर्थात लगभग जब सुर्य अस्त होता है उस समय घी का दीपक जलाकर संकराचारे द्वारा रचित कनकधारा इस तरोत का ग्यारे बार पाट करिए निश्चित रूप से लक्षमी की किरपा मिलेगे चौथा उपाए भूल कर भी थाली में अन्न मत छोड़िएगा और आज महालक्षमी को प्राप्त करने के महामंतर को आप निश्चित नोट करिए कलम कागज लीजिए करकरासी परिवार में किसी बिसेश कारे को करने है तो आपसी सहमत बनेगी अचानक प्रगत के लिए जोखिम भरा निवेस बिल्कुल ही न करियेगा यद्यपी केरियर के छेतर में सुचना प्राप्त होगी साउधानी अपनी भावनाओं पर नियंत्रन रखें उपाए गरीबों को आर्थिक दान देने से आज का दिन और बहतर होगा आज आपके सफलता का मीटर 70 परसद सेहत का मीटर 75 परसद और सम्मंद का मीटर आपके दिन को और भी अच्छा बनाएगा आज सफलता का मीटर 70% सेहत का मीटर 80% और समन्द का मीटर 75% रहेगा